अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my vlog. तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे, अपने अपने घरों में सेफ़ होंगे। तो आज हम बनाएंगे chicken sticks. तो यहाँ पर देखिए मैंने 200 ग्राम्स के चिकन लिया है, इसको मैंने छोटे छोटे पीस में कट कर लिया था। यहाँ पर मैंने 1 टेबलस्पून के करीब लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर मैंने 3 टेबलस्पून के करीब लिया है दही, उसको अच्छे से फेंट लिया है। यहाँ पर मैंने कुछ स्पाइसेस लिए हैं। यहाँ पर तंदूरी मसाला है 2 टीस्पून के करीब, और उसके तंदूरी और टिक्का मसाला दोनों मिक्स है 2 टीस्पून के करीब। यहाँ पर मैंने लिया है 1 टीस्पून के करीब red chilli powder, half teaspoon के करीब हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून के करीब ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून के करीब सॉल्ट और हाफ़ टी स्पून के करीब गरम मसाला पाउडर। तो ये हम आ, हमको इतनी चीज़ें लगेगी चिकन को मैरिनेट करने के लिए। तो चिकन बोनलेस चिकन लिया है मैंने। तो पहले मैं इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दूँगी। ये मिनिमम था 1 टेबलस्पून के करीब। और ये सारे मसाले हैं, एक बार आप गौर से देख लीजिए। तो ये सारे मसाले मैं इसमें ऐड कर दूँगी। स्पाइसी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और चिकन की क्वांटिटी के अकॉर्डिंग भी आप उसको स्पाइसेस को थोड़ा बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर मैंने दही लिया है, उसके अंदर वाटर बिल्कुल भी ना होना चाहिए। तो ये दही भी हम उसमें ऐड कर देंगे। उसको मैंने अच्छे से फेंट लिया था, तो हम उसको इसमें ऐड करके और देखिए सारे इंग्रेडिएंट्स को मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी और मैं उसको अच्छे से मैरिनेट करने के लिए छोड़ दूंगी 3 से 4 घंटे के लिए, क्योंकि मैंने अभी दोपहर में 12 बजे मैरिनेट किया था। अब मैं शाम को उसको इफ़्तार के टाइम पे बनाऊंगी, तो ये काफ़ी टाइम तक मैरिनेट रहेगा फ्रीज़ में। तो अब हम आते हैं इफ़्तार के टाइम पे। तो अभी हो रही है असर का टाइम। तो यहाँ पर मैं उठी, मैंने नमाज़ पढ़ने के लिए उठी, तो मैंने सोचा कि चलो पहले व्लॉगिंग स्टार्ट कर देती हूँ। तो मैं नमाज़ पढ़ लेती हूँ, उसके बाद हम इफ़्तार की तैयारी स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने नमाज़ के लिए दुपट्टा वगैरह भी वेयर कर लिया है और हम पढ़ेंगे असर की नमाज़। नमाज़ पढ़ने के बाद ही मैं सारी इफ़्तारी बनाती हूँ। फिर क्या होता है ना, तुरंत ही मतलब जो इफ़्तार का टाइम हो जाता है। तो चलो हम पहले फटाफट से बिछाते हैं जा नमाज़ और सुकून से पढ़ते हैं नमाज़। तो यहाँ पर मैंने जा नमाज़ को बिछा दिया है। और आप सबको मेरी तरफ से चौथा रोज़ा बहुत बहुत मुबारक हो। माशाल्लाह से 4 रोज़े कंप्लीट हो गए हैं। तो चलो हम पहले सुकून से नमाज़ पढ़ लेते हैं और सबके लिए दुआ भी करते हैं। अल्लाह सबके दिलों की मुरादों को पूरा करे, आमीन आमीन या रब्बुल आलमीन।
तो फाइनली मैंने नमाज़ पढ़ ली। अब मैं आ गई हूँ किचन में, जो कि हमारा काम करने के लिए। तो ये चने हैं जो कि कल मैंने बनाए थे अपने हस्बैंड के लिए, क्योंकि मैं कल गई थी अम्मी के घर, तो मैंने उनके लिए चने बनाए थे। तो फिर उन्होंने चने नहीं खाए थे, आ, उन्होंने चिकन खा लिया था, जो कि मैं अम्मी के घर से लेके आई थी, वो खा लिया था। तो चने मैंने वेस्ट नहीं जाने दिए। ये है हमारा चिकन जो कि मैंने मैरिनेशन करने के लिए रख छोड़ा था और ये काफ़ी अच्छे से जूसी हो गया है। तो ये है मेरे पास कुछ स्टिक, तो यहाँ पर मैं उसको चिकन को इसके अंदर स्टिक करूँगी इस तरह से, देखिए। तो इस तरह से हमको इसको स्टिक करना है। आप कोई भी स्टिक ले सकते हो, आपको मार्केट में भी इज़िली मिल जाती है। ये मैंने आ, हमारे यहाँ पर एक स्टोर है वहाँ से मंगाई थी। तो यहाँ पर मैं इसके अंदर एक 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 करके सारी बोटी लगा दूँगी। अगर आपके चिकन क्यूब्स छोटे हैं तो आप ज़्यादा बोटी भी ऐड कर सकते हो। तो चलिए हम फटाफट से सारी स्टिक में बोटी ऐड कर देते हैं, यानी कि पिरो देते हैं। तो फाइनली यहाँ पर देख सकते हो सारी स्टिक में मैंने बोटी लगा दी है और बहुत ही देखने में तो मुझे बहुत ही यम्मी अभी से ही लग रही थी। और वैसे तो मेरा रोज़ा था तो मैंने टेस्ट वगैरह तो किया नहीं। और उसके बाद यहाँ पर हम दो अदद अंडे उसको फेंट लेंगे अच्छे से, क्योंकि हम उसमें डिप करेंगे उसके बाद फ्राई करेंगे ताकि उसका जो कवर है वो अच्छे से चढ़ जाए चिकन बोटी में। तो यहाँ पर मैं दो अंडों को अच्छे से ब्रेक कर लूँगी और उसको अच्छे से फेंट लेंगे ताकि उसके अंदर थोड़ा से झाग बन जाए। झाग बनने से क्या होगा ना, आपके जो चिकन के ऊपर जो उसका कवर है वो अच्छे से लगेगा। तो यहाँ पर आप चाहो तो जो ब्लेंडर वो छोटा वाला ब्लेंडर होता है उससे भी आप फेंट सकते हो और अपने हाथों का कमाल भी दिखा सकते हो। तो चलो फटाफट से मैं यहाँ पर इसको अच्छे से फेंट लेती हूँ। तो अंडे मैंने अच्छे से फेंट लिए थे। अब मैं जो चने मैंने निकाले थे फ्रीज से, मैं उसको अच्छे से गर्म कर लूँगी और उसका कुछ जुगाड़ करके उसको चना चाट बनाऊँगी। तो देखिए मेरा जुगाड़। तो यहाँ पर हम धीमी आंच पर उसको अच्छे से पहले गर्म कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे चने हैं जो कि गर्म हो गए हैं। तो अब मैं उसको अच्छे से एक प्लेट में निकालूँगी। इस तरह से मैं इसको प्लेट के अंदर निकालूंगी ताकि ये देखने में भी अच्छे लगे और खाने में भी अच्छे लगे। पहले क्या होता है ना, हमारे जो डिश होती है वो देखने में अच्छी लगेगी तभी हमको खाने में अच्छी लगेगी। तो जो भी डिश आप बनाएं तो उसको सर्व अच्छे से सजा कर ही करें ताकि सामने वाले को भी ये हो कि भाई क्या चीज़ बनाई है। सारे चने मैंने निकाले हैं। अब मैं उस पर अनियन को सजा दूंगी। देखिए इस तरह से मैंने छोटी छोटी पीसेस में अनियन को भी कट कर लिया था, छोटे छोटे क्यूब्स में ही कट कर लिया किया था सॉरी। उसके बाद यहाँ पर मैं हरा धनिया भी थोड़ा सा सजा दूंगी। इस तरह से आप इस तरह से सजाओगे तो आपकी चाट में चार चांद लग जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से मैंने सजा दिया है। तो अब मैं उसके लिए थोड़ी सी सेव जो आती है मेरे पास पड़ी हुई थी सेव, तो मैंने सोचा कि चलो इसको भी इसमें ऐड कर देते हैं और डबल अच्छी हो जाएगी। और उसके बाद यहाँ अब हम करेंगे फ्राई, जो हमारी चिकन स्टिक है उसको हम फ्राई करेंगे। तो ये मेरा ऑयल है, मतलब ये मेरे पास जो मैंने पकौड़े वगैरह तले थे तो ये सारा ऑयल मैंने स्टोर कर दिया था, क्योंकि इतना सारा ऑयल फेंकने में ही जाता है। तो जब भी पकौड़े तलती हो तो यही वाला ऑयल यूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं स्टिक को इस तरह से अंडे में अच्छे से डिप करूँगी और उसके बाद उसको इस तरह से मैंने ऑयल को ना लो एंड मीडियम फ्लेम पर अच्छे से गर्म होने के लिए रख दिया था। हाँ, अब आपको ना ऑयल को अच्छे से गर्म करना है और लो एंड मीडियम फ्लेम पर ही करना है, क्योंकि हमारा जो चिकन है वो कच्चा है, तो इस इस बात का ध्यान ज़रूर रखें। वैसे चिकन इतनी देर मैरिनेट होने के बाद ना चिकन बहुत ही अच्छे से जूसी हो जाता है, तो इतनी मतलब दो से तीन मिनट के अंदर तो चिकन बहुत ही ईज़िली अच्छे से गल ही जाएगा। तो आप उसको पाँच से छः मिनट पकाओगे तो ये अच्छे से जो चिकन है वो अच्छे से गल जाता है। और मैंने भी जो ये बनाई थी ना तो उसका चिकन बहुत ही अच्छे से गल गया था, कोई भी मतलब कच्चा वगैरह नहीं रिया था। तो इस तरह से मैं सारी स्टिक को एक एक करके मैं पैन में डाल दूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारी स्टिक डाल दी है। अब मैं उसके ऊपर ये अंडा है तो मैं इसके ऊपर भी ऐड कर दूँगी, जो कि मार्केट वाला फ्लेवर आए। पूरी स्टिक पे हमारा कवर होना चाहिए इस तरह से। तो मैं एक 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 करके सारी जगहों पे इस तरह से अंडा भी बिछा दूंगी ताकि सारी स्टिक अच्छे से कवर हो जाए। तो बस उसको आप थोड़ी देर तक ऐसी पकने देंगे और उसके बाद उसकी साइड्स चेंज करेंगे और फिर ये हमारी डन हो जाएगी। यहाँ पर मैं बनाऊंगी अब फ्रूट चाट। तो मैंने यहाँ पर एप्पल और नाशपाती और जो है क्या बोलते हैं मैंगो के सारे छिलके उतार दिए थे। अब मैं उनको अच्छे से कट करूँगी। उसके बाद हम उसमें मसाला चाट करके, सॉरी मसाला डाल के उसकी बनाएंगे फ्रूट चाट। तो यहाँ पर फटाफट से पहले मैं उसको कट कर लेती हूँ।
फाइनली मैंने ये फ्रूट चाट भी कट कर ली और देखिए यहाँ पर हमारी चिकन स्टिक भी बहुत अच्छे से पककर रेडी हो गई है और सारी स्टिक पर अच्छे से कवर भी लग गया है माशाल्लाह से और स्मेल भी बहुत अच्छी वाली आ रही थी। तो मैंने यहाँ पर पेपर में निकाल लिया है, मेरे पास टिश्यू नहीं है, टिश्यू का ज़्यादा यूज़ होता नहीं है तो मैंने टिश्यू मंगाए नहीं थे। पेपर से काम चल जाता है तो मैं इसमें पेपर में ही निकाल लेती हूँ, इससे क्या होता है सारा ऑयल वो सोख लेता है। तो यहाँ पर देखिए मैंगो, नाशपाती और पाइनएप्पल ये सब कट कर लिया था मैंने। अब मैं उसमें ऐड करूँगी जो एवरेस्ट का चाट मसाला आता है वो मैं उसमें ऐड करूँगी। चाट मसाला बहुत ही टेस्टी होता है एवरेस्ट का, ये मैंने फ़र्स्ट टाइम यूज़ किया था एवरेस्ट वाला, तो बहुत ही टेस्टी है, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। और ये चाट भी बहुत ही अच्छे से रेडी हुई थी। अगर आपके घर में आ, कटा हुआ फ्रूट कोई नहीं खाता है तो इस तरह से चाट ज़रूर बनाएगा। यहाँ पर मैं बना लूँगी ठंडा ठंडा मैंगो जूस। तो यहाँ पर जो मैंने डी मार्ट से लिए थे बॉटल, तो यहाँ पर पहले मैं ठंडा पानी उसमें ऐड करूँगी, हमारे जितना ही दो से तीन चार गिलास तक का ही। उसके बाद यहाँ पर जो मैंगो का जूस की बॉटल है बहुत ही अच्छा होता है ये, तो मैं अपने हिसाब से उसमें ऐड कर दूँगी क्योंकि रोज़ा है तो फिर चख तो सकते नहीं हैं, तो मुझे अंदाज़ा है कि मुझे कितना ऐड करना है कितना नहीं। इसमें आपको चीनी वगैरह बिल्कुल ऐड नहीं करनी होती है, ये बहुत ही मीठा वगैरह होता है और इसका जो टेस्ट है बहुत परफेक्ट होता है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सी ये स्वाद के लिए ऐड कर दूँगी फिर से एवरेस्ट का चाट मसाला, तो इसमें चार चांद लग जाते हैं। तो यहाँ पर जो मैंने चिकन स्टिक है इसमें भी मैंने थोड़ी सी अनियन और धनिया पत्ता डालकर उसको भी सजावट के लिए रख दिया। उसके बाद मैं यहाँ पर बना रही हूँ उसकी चटनी, तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी मेयोनीज़ ऐड की है। उसके बाद जो मेरे पास ग्रीन पेस्ट है, ग्रीन चिल्ली का पेस्ट रेडीमेड था, तो मैं उसको बस मिक्स कर लूँगी और इसको अच्छे से फेंट लूँगी। तो ये वाली चटनी ना इतनी यम्मी वाली बनती है जो कि मार्केट में होती है उस तरह की चटनी, मतलब जो हमको चिकन के साथ तंदूरी के साथ मिलती है। तो ये हमारी चना चाट भी रेडी है। अब मैं उसके ऊपर एक्स्ट्रा फ्लेवर लाने के लिए जो मैंने बनाई थी अमली की खट्टी मीठी चटनी, तो ये ऐड कर दूँगी। और सच में ये चटनी के साथ जो चने की चाट में स्वाद आया था तो मैं बता नहीं सकती, सच में इतना अच्छा आया था। तो बस आज का व्लॉग यहाँ पर एंड करती हूँ। I hope आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलो चलते हैं, अल्लाह हाफिज़।